हमें इंटरनेट पर जब भी कुछ सर्च करना होता है तो हम लोग Google सर्च एंजन का इस्तमाल करते हैं लेकिन गाइस क्या आप लोगों को पता है कि इतने बड़े सर्च एंजन का नाम गलती से बढ़ा था मैं आपको बताता हूँ एक्चली गूगल के फाउंडर्स यानि की संस्थापक इसका नाम GOOGOL रखना चाहते थे लेकिन स्पैलिंग में कुछ ऐसी मिस्टेक हुई कि ये बन गया GOOGLE जिसे हम आज कल गूगल के नाम से जानते हैं कितनी अजीब बात है कि दुनिया की इतनी बड़ी कंपनी का नाम गलती से पड़ा था क्या आप लोगों को इससे पहले तक इफेक्ट पता था और अगर नहीं पता था तो चैट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा गाइज क्या आप लोगों को पता है कि भारत देश के हर सिक्खे के सन के नीचे कैसा निशान बना होता है जिसे देखके आप अंदाजा लगा सकते हो कि ये सिक्खा कहां पे ढाला गया है जी हाँ guys अगर diamond बना हो तो ये सिक्का Mumbai में ढाला गया है अगर dot बना हो तो ये सिक्का Noida में ढाला गया है अगर star बना हो तो ये सिक्का Hyderabad में ढाला गया है और अगर कुछ भी नहीं बना हो तो ये सिक्का Kolkata में ढाला गया है क्या आपको इसके पहले तक एफेक्ट पता था और नहीं पता था तो चैट सेक्शन में लिखना मत भूलेगा Guys आप लोगों ने किसी भी नदी के उपर से गुजरते ब्रिज को तो देखा होगा वो ब्रिज इसली बनाये जाते हैं ताकि नदी के एक तरफ से दूसरी तरफ तक ट्रैफिक को ले जाये जा सके लेकिन फ्रांस ने दुनिया का पहला ऐसा ब्रिज बना के तयार किया है जहां से ट्रैफिक को नहीं बलकी एक नहर को नदी के उपर से पास करवाया जाता है कितना amazing लगता होगा ना कि नीचे से नदी बहरी है और उपर के पुल से कोई speedboard निकल रही है आप लोगों को इस amazing पुल के वारे में सुनके कैसा लगा चैट सेक्शन में लिखना मत भूलेगा आजकल के smartphone में यूज होने वाले fingerprint sensors technology wise इतने जादा advance होते हैं कि वो जिन्दा आदमी और मरेवा आदमी के fingerprint के बीच में difference कर डालते हैं मतलब यह हुआ कि मान लीजिया आपने किसी मरेवा आदमी के phone को उसी के fingerprint से खोलने की कोशिश करी तो fingerprint sensors उसे sense करके unlock होने ही नहीं देगा यह ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मरने के बाद हमारे fingerprint सिकुंडे लगते हैं जिसे fingerprint sensor identify कर लेता है और phone को कभी unlock नहीं होने देता इतनी advanced technology आप लोग अभी use कर रहे हैं क्या आपको इसके पहले तके बाद पता थी और नहीं पता थी तो chat section में लिखना मत भूलेगा Rolls-Royce दुनिया की सबसे महंगी कारों में शुमार है इसका नाम लेकिन क्या आपको पता है कि Rolls-Royce की कारों के पहियों में लगा हुआ RR का logo लोगो पहिया घूमने के साथ कभी भी उल्टा नहीं होता वो हमेशा सीधा रहता है अगर आपने कभी गोर क्या हो तो जितनी भी कार कमपनीज हैं वो अपने कार के पहियों के बीच ओबीच कार का logo लगाती है लेकिन जैसे ही पहिया घूमता है लोगो भी उल्टा हो जाता है लेकिन Rolls-Royce की कारों में ऐसा mechanism यूज किया गया है जिससे कार का पहिया घूमने के बावजूद भी RR का logo हमेशा सीधा ही रहता है इससे Rolls-Royce कंपणी ये संदेश देना चाहती है कि कंपणी हमेशा उंचाईयों और सफलता की तरफ देखती है क्या ये फेक्ट आपको इसके पहले तक पता था और नहीं पता था तो चैट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा क्या आप लोगों को पता है कि Tom Cruise अपनी अगली मूवी की शूटिंग स्पेस में करने वाले हैं जी हाँ गाईज आपने ठीक सुना स्पेस में और ये पहली ऐसी मूवी होगी जिसकी शूटिंग रियली स्पेस में की जाएगी और इस काम में Tom Cruise की मदद Elon Musk की कंपनी स्पेस एक्स और NASA भी कर रही है होगा कुछ यूँ कि स्पेस एक्स के रोकेट से सबसे पहले लोगों को और समान को International Space Station में लेके जाए जाएगा और उसके बाद वहाँ पे शूटिंग की जाएगी सो गाइज तैयार हो जाएए फर्स एवर मुवी जिसकी शूटिंग स्पेस में होने वाली है क्या आप लोग एक्साइटेड हैं अगर हैं तो चैट सेक्शन में लिखना मत भूलेगा एक बार एक महिला अपने बच्चों के साथ एक जुवैलरी शोप पे जाती है और अपनी अंगुली से अंगुठी निकालके सेल्समेन को देकर ये कहती है कि मुझे इसे बेचना है तो सेल्समेन अंगुठी देखने के बाद उस महिला से पूछता है कि आप इसे क्यों बेचना चाहते हैं तो महिला जवाब देती है कि इस वक्त मुझे पैसों की सक्त जरुरत है और अंगूठी बेचने के अलावा मेरे पास कोई चारा ही नहीं है। ये सुनकर सेल्समेन का दिल भर जाता है और उसके बाद जितने पैसों की जरुरत उस महिला को थी, वो सिल्समेन उसे वो पैसे देता है लेकिन आखों से आखसू तब आ जाते हैं जब वो सिल्समेन उस रिंग को भी उस महिला को लोटा देता है आप इस वीडियो में उस महिला के रियक्शन उसके बाद देख सकते हैं गाइज इसे देखके लगता है कि इंसानियत आज भी जिन्दा है आपको ये इंसानियत का पैगाम कैसा लगा लोगों के साथ शेयर जरूर करिएगा